हेलो फ्रेंड्स, Aao Sikhe Ab में आप सबका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Present Continuous Tense की। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Present Continuous Tense पहचान। जिन वाक्यों की क्रियाओं के अंत में रहा है, रहे हैं, रही है, रहे हो, रहा हूँ आदि शब्द आते हैं तो वह Present Continuous Tense कहलाते हैं। अफर्मेटिव सेंटेंस फार्मूला होता है subject plus is are am plus verb की फर्स्ट फॉर्म में I N G plus object. जैसे वह पतंग उड़ा रहा है, तो इसमें फार्मूला की तरफ देखेंगे, इसमें मांग रहा है हमारा सब्जेक्ट। सब्जेक्ट है वह, वह की इंग्लिश होती ही। फिर इसके बाद में माँगता है इज़ आर एम, तो इज़ आर एम में से हम इज़ का प्रयोग करेंगे क्योंकि वह एक सिंगुलर वचन है, इसलिए यहाँ पे इज़ आएगा। अब मांग रहा है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आई एन जी, तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म निकालने के रहा है, पहचान हट गई, इससे हमने ये पहचाना है कि Present Continuous का टेंस है, इसे हटा दिया। अब बचा है उड़ा, तो इसमें नाक का डंडा जोड़ देंगे, हो गया उड़ाना। और उड़ने की जो फॉर्म होती है flying, F L Y I N G, flying माने होता है उड़ना। फिर मांग रहा है हमारा ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट क्या है ए काइट, तो हमारा वाक्य बना है he is flying a kite. दूसरा हमारा वाक्य है सीता गाना गा रही है, तो सब्जेक्ट है Sita plus is are M में is plus verb की फर्स्ट फॉर्म में आई एन जी, तो हमने रही है इससे पहचाना कि ये Present Continuous का टेंस है। फिर पहचान हटा दी, फिर हमारा बचा है गा, गा में हम नाक का डंडा जोड़ देंगे, हो गया गाना। और गाने के फॉर्म में सिंगिंग, तो सिंगिंग आ गई गाने के फॉर्म। और क्या गाना है, गाना गा रहा है, गा रही है, तो ए सॉन्ग, तो बना है Sita is singing a song. अब हम बात करते हैं निगेटिव सेंटेंस की कि निगेटिव सेंटेंस क्या होते हैं हमारे।
निगेटिव सेंटेंस का फार्मूला है subject plus is are am plus not plus verb की फर्स्ट फॉर्म में I N G plus object. जैसे वह अपनी गुड़िया से नहीं खेल रही है। तो हम कैसे पहचानेंगे Present Continuous का टेंस है? रही है, इससे हमने पहचाना है कि Present Continuous का टेंस है। अब इसमें नॉट शब्द दिया है तो इसकी हम इंग्लिश नॉट लगाएंगे। जैसे इसमें फार्मूला हमारा मांग रहा है सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट इसमें है बहे, बहे की इंग्लिश she लगाएंगे क्योंकि हम यहाँ पे एक लड़की है, तो शी हमारा सब्जेक्ट हो गया। फिर मांग रहा है IS R M में से हम लगाएंगे इज़ क्योंकि यहाँ पे सिंगुलर वचन है, इज़। फिर मांग रहा है नॉट, तो नॉट है तो हम लगाएंगे, तो नॉट आ गया। प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G, तो वर्ब हमने रही है पहचान हटा दी, फिर बचा है खेल, इसमें हम नाक का डंडा जोड़ देंगे, हो गया खेलना। खेलने के फॉर्म होती है प्लेइंग, तो हमने प्ले होती है, इसमें I N G हो गया तो लग गया प्लेइंग। फिर आता है हमारा ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट बचा है इतना सेंटेंस निकालने किससे खेली, अपनी गुड़िया से, with her doll, full stop. अब है इसी अगला सेंटेंस है हमारा, सीता गाना नहीं गा रही है, तो Sita is not singing a song. इसी प्रकार से अब हम देखते हैं हमारा इंटेरोगेटिव सेंटेंस क्या होते हैं हमारे। फार्मूला है is are am plus subject plus verb की फर्स्ट फॉर्म में I N G plus object. जैसे क्या तुम आज अपने स्कूल जा रहे हो, तो इसमें IS R M A से मांग रहा है तो यहाँ पे लगाएंगे आर, प्लस सब्जेक्ट मांग रहा है तुम, तुम की इंग्लिश लगाएंगे you, subject हो गया, प्लस इसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G मांग रहा है तो रहे हो पहचान हटा दी, बचा है जा, इसमें लगा नाका डंडा, जाना, जाने की फर्स्ट फॉर्म होती है गो, लगा दी, इसमें फर्स्ट फॉर्म में I N G में तो गोइंग, प्लस ऑब्जेक्ट मांग रहा है तो टू योर स्कूल टुडे, वाक्य बना है हमारा are you going to your school today. इसी प्रकार से निगेटिव सेंटेंस है हमारा, फार्मूला देखते हैं is are am plus subject plus not plus verb की फर्स्ट फॉर्म में I N G plus object. जैसे क्या पक्षी आकाश में नहीं उड़ रहे हैं, तो यहाँ पर IS R M में से हम लगाएंगे आर क्योंकि the birds है, कई पक्षी हैं, तो आर the birds माने पक्षी, फ्लाइंग और इसमें नॉट है तो लगाएंगे वरना नहीं लगाएंगे। तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा are the birds plus not, तो नॉट यहाँ पे हम लगाएंगे। Not plus verb की फर्स्ट फॉर्म फ्लाइंग उड़ना होती है तो फ्लाइंग हो गई in the sky. Are the birds not flying in the sky. अगला हमारा सेंटेंस आता है डबल इंटेरोगेटिव सेंटेंस। इसमें हम फार्मूला देखेंगे double interrogative word plus is are am plus not plus verb की फर्स्ट फॉर्म में आएंगी प्लस ऑब्जेक्ट। जैसे पक्षी आकाश में क्यों उड़ रहे हैं, तो डबल इंटरोगेटिव वर्ड हमने बताया था आपको why are the birds flying in the sky. इसी प्रकार से हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है पक्षी आकाश में क्यों नहीं उड़ रहे हैं, तो डबल इंटरोगेटिव वर्ड यानी कि वाई is are में से हम लगाएंगे आर प्लस सब्जेक्ट मांग रहा है तो the birds पक्षी लग जाएगा, प्लस not मांग रहा है तो नॉट है तो लगाएंगे, प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म उड़ने की होती है फ्लाइंग, कहाँ आकाश में इन द स्काई। तो why are the birds not flying in the sky. तो फ्रेंड्स अगर यही वीडियो हमारी आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए, और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए।